नेतिवचन अध्याय चब्विस जैसा दुपकाल में हिमका और कटनी के समय जलका पढ़ना वैसा ही मुर्ख की महिमा भी ठीक नहीं होती जैसे गवरिया घुमते घुमते और सुपा बेनी उखड़ते उखड़ते नहीं बैठती वैसे ही गर्थशा नहीं पढ़ता गोड़े के लिए कोड़ा गद्धे के लिए बाग और मुर्खों की पीट के लिए चड़िये मुर्ख को उसकी मुर्खता की अनुसार उत्तर न देना ऐसा नहीं कि तू भी उसके तुल्य ठेरे मुर्ख को उसकी मूर्ता के अनुसार उत्तर देना ऐसा नहों कि वह अपने लेखे बुद्धिमान ठेरे। जो मुर्ख के हाथ से संदेश भेजता है, वह मानों अपने पाव में कुलहडा मारता और वीश पीता है। जैसे लवड़े के पाव लडखडाते हैं, वैसे ही मुर्खों के वचन में निती वचन होता है। जैसे पत्तरों के धेर में मच्चलियों की थैली, वैसे ही मुर्ख को महमा देनी होती है। जैसे पत्वाले के हाथ में काटा गड़ता है, वैसे ही मुर्खों का कहा हुआ, नीतिवचन भी दुखताई होता है। जैसा कोई तिरंदाज जो अकारन सबको मारता हो, वैसे ही मुर्खों वा बटोहियों का मजदूर में लगाने वाला भी होता है। जैसे कुत्ता अपनी छाट को चाड़ता है, वैसे ही मुर्ख अपनी मुर्खता को दुखराता है। यदि तू ऐसा मनुष्य देखे, जो अपनी दुष्टी में बुद्धिमान बनता हो, तो उससे अधिक आशा मुर्ख ही से है। आलसी कहता है कि मार्ग में सीहा है और चौके में सीहा है। अपने को ठीक उतर देने वाले साथ मुर्खों से भी अधिक बुद्धिमान समझता है। जो मार्ग पर चलते हुए पराय जगडे में विग्ण डालता है सो वहां उसके सामने है जो कुट्टे को कानों से पकड़ता है जैसा एक पागल जो चलती लकडिया और मुर्त्यू के तीर फिकता है वैसा ही वहद ही होता है जो अपने पड़शी को दोखा देकर कहता है कि मैं तो ठटा कर रहा था जैसे लकडी न होने के कारण आग बूचती है उसी प्रकार जहां कानाफुसी करने वाला नहीं वहां जगड़ा मिट जाता है जैसा अंगारों में कोईला और आग में लकडी होती है वैसा ही जगड़े के बढ़ाने के लिए जगड़ा लो होता है तानाफुसी करने वाले के वच्चन स्वादिष्ट भोजन के समान भीतर उतर जाते हैं जैसा कोई चांदी का पानी चड़ाया हुआ मिट्टी का बरतर हो वैसा ही बुरे मनवाले के प्रेम भरे वच्चन होते हैं जो बैरी बात से तो अपने को बोला बनाता है परन्तु अपने भीतर छल रखता है उसकी मिठी मिठी बात प्रतिती न करना क्योंकि उसके मन में साथ घिनावनी वस्तुए रहते हैं चाहे उसका बैर छल के कारण चिप भी जाए तो भी उसकी बुराय सभा के बीच प्रगट हो जाएगे जो गड़ा खोदे वही उसे में गिरेगा और जो पत्थर रुनकाए वहां उस पर उलटकर उसी पर रुनकाए जाएगा जिसने किसी को जोटी बातों के धायल किया हो वहां उससे बैर रखता है और चिकनी चुपड़ी बात बोलने वाला विनाश का कारण होता है